हरियाणा के सोनीपत में भारतीय खेल प्राधिकरण यानी एसएआई सेंटर एक बार फिर चर्चा का केंद्र बन गया है, क्योंकि बीजेपी सांसद Brijbhushan शरण के खिलाफ प्रदर्शन करने वाले पहलवानों ने एशियाई खेलों के ट्रायल्स की तैयारियाँ शुरू कर दी है। प्रदर्शनकारी पहलवान अपने साथी खिलाड़ियों के साथ अभ्यास में शामिल हो रही हैं। पहलवान विनेश फोगाट, Bajrang Punia और उनकी पत्नी संगीता फोगाट मैट पर लौट आए हैं और एशियाई खेलों के लिए तगड़ी प्रैक्टिस में जुट गए हैं। भारतीय कुश्ती संघ के पूर्व अध्यक्ष Brijbhushan Sharan Singh से जारी विवाद के बीच प्रदर्शनकारी पहलवानों ने एशियाई खेलों की तैयारी शुरू कर दी है। विनेश फोगाट, Bajrang Punia और उनकी पत्नी संगीता फोगाट मैट पर लौट आए हैं। उन्होंने सोनीपत में भारतीय खेल प्राधिकरण सेंटर में प्रैक्टिस भी शुरू कर दी है। विनेश फोगाट ने 9 जून को अभ्यास के लिए सेंटर का दौरा किया था। विनेश की चचेरी बहन गीता फोगाट भी ट्रायल की प्रैक्टिस के लिए यहां पहुंची है। गीता ने नवंबर 2021 में गोंडा में राष्ट्रीय चैंपियनशिप के बाद मैटरनिटी लीव ली थी, लेकिन अब वो कुश्ती में वापसी कर रही हैं। गीता के साथ उनके पहलवान पति पवन सरोहा भी प्रैक्टिस कर रही हैं। महिला पहलवान आमतौर पर लखनऊ में भारतीय खेल प्राधिकरण सेंटर में राष्ट्रीय शिविर के लिए इकट्ठा होती हैं, लेकिन Brijbhushan के खिलाफ प्रदर्शन के मद्देनजर इसे उत्तर प्रदेश की राजधानी से बाहर कर दिया गया। भारतीय खेल प्राधिकरण सेंटर के अधिकारी का कहना है कि विरोध प्रदर्शन करने वाले पहलवान लंबे समय से मैट से दूर हैं। फिलहाल ये पहलवान ज्यादातर समय जिम में ही बिता रही हैं। बता दें कि पहलवानों ने बीते दिनों खेल मंत्रालय से संपर्क कर शारीरिक फिटनेस हासिल करने का हवाला देते हुए एशियाई खेलों के ट्रायल को अगस्त में कराने का अनुरोध किया था, जिसके बाद भारतीय ओलंपिक संघ ने सभी खेल संघों से 30 जून तक खिलाड़ियों की सूची मांगी है। पहले से तय समय सीमा के मुताबिक आईओए को सभी भाग लेने वाले भारतीय खिलाड़ियों के नाम 15 जुलाई तक ओसीए को भेजने होंगे। ओसीए ने हालांकि कुश्ती के मामले में एशियाई ओलंपिक परिषद से संपर्क कर 10 अगस्त तक का समय मांगा है। बता दें कि पहलवानों ने पहले कहा था कि Brijbhushan Sharan Singh पर अगर कार्रवाई नहीं हुई तो वो एशियाई खेलों में नहीं जाएंगे और आंदोलन की वजह से उनकी प्रैक्टिस भी नहीं हो पा रही है। इसके बाद गृह मंत्री अमित शाह और खेल मंत्री अनुराग ठाकुर के साथ आंदोलनकारी पहलवानों की लंबी बैठक भी हुई थी। db live ki report.